Good morning to all the dear students. Today I am going to teach you mathematics of class 5th. Exercise 15b. तो हमें क्या करना है इसमें, व्हाट इज परसेंट, परसेंट पूछ रहा है कि 20 टू 55 का कितना परसेंट है। तो ए नंबर फर्स्ट का ए है, 22 को लिख लिया, परसेंट यानी 100 अपान 55। तो देखिए फाइव इलेवन ज़ा फाइव, इलेवन टाइम्स, तो सॉरी आप फाइव से फाइव से इसको डिवाइड कर लिए, इलेवन हो गया, और ये हो गया फाइव से फाइव ट्वेंटी टाइम्स जाएगा, इलेवन टू ज़ा, तो ये हो जाएगा टू टू ज़ा फोर्टी परसेंट, ये हो जाएगा फोर्टी परसेंट। तो इस तरीके से हमने इसको निकाल लिया। नेक्स्ट देखिए बी नंबर है ट्वेंटी फाइव ग्राम्स है जो, वो परसेंट हमें निकालना है, तो हंड्रेड का मल्टीप्लाई किया और कितने ग्राम का, टू हंड्रेड ग्राम का कितना परसेंट होगा, तो ये हो गया टू जीरो कैंसिल हो गया, ट्वेंटी फाइव अपान टू हो जाएगा, तो टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर और पॉइंट फाइव, ये इतना परसेंट हो गया, यही हमारा आंसर होगा। इसी तरीके से मान लीजिए हमें जी का निकालना है, तो जी देखिए सेवन हंड्रेड, हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया और टू थाउजेंड वन हंड्रेड, ये टू जीरो से टू जीरो कट गया, सेवन वन ज़ा सेवन, यहाँ कितना बचा हंड्रेड और यहाँ बचा three, thirty three point three percent. Question number L देखिए, फोर्टी कितना परसेंट होगा, फोर्टी अपन हंड्रेड, और कितने का निकालना है वन सिक्सटी, तो वन सिक्सटी यहाँ लिख लिया। इसी तरीके से अब हम क्या करेंगे, वन जीरो से वन जीरो कट गया, फोर से इसको डिवाइड कर दिया, फोर वन ज़ा फोर, फोर फोर ज़ा, यहाँ क्या बचा फोर वन ज़ा फोर, टेन बचा, हंड्रेड अपान फोर यानी ट्वेंटी फाइव परसेंट आ गया। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, express seven rupees as percent of eighty four, तो सेवन जो है सेवन लिखा, हंड्रेड लिखा, अपान एट्टी फोर लिख लिया। अब इससे डिवाइड कर लीजिए, ये हो गया सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन ट्वेल्व ज़ा, और हंड्रेड अपान ट्वेल्व आ गया।
एट जा eight point three three percent हमारा हो जाएगा। इसी तरीके से हम बाकी क्वेश्चंस आप देखिए, सेम वे करना है जैसे आपने ऊपर किया है। ये नंबर आपको देखिए, ये जो दिया है ये ऊपर रखना है, जैसे फोर्टी है तो फोर्टी को ऊपर लिखा, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर। इसी तरीके से फोर्थ नंबर देखेंगे, फोर्थ नंबर क्या है, फोर्टी को ऊपर लिखा, केजी में है, और इसका हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया और टू हंड्रेड फोर्टी से डिवाइड कर लिया, ये जीरो से जीरो कट गया और फोर यहाँ टेन बचा, फोर वन जा फोर यानी टेन बचा, सिक्स जा यानी हंड्रेड अपान सिक्स, तो ये आ गया सिक्स वन जा सिक्स, यहाँ बचा फोर फोर्टी, सिक्स जा सिक्स, सिक्स परसेंट ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखिए, आपको फिफ्टीन परसेंट निकालना है of two one hundred, one hundred तो देखिए फिफ्टीन परसेंट का मतलब fifteen upon hundred into hundred, hundred का निकालना है तो हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल हो गया, आ गया फिफ्टीन, तो फिफ्टीन रुपीज़ हो जाएगा। इसी तरीके से बी नंबर देखिए, यहाँ कह रहा है fifty percent of two hundred, तो फिफ्टी परसेंट का मतलब fifty upon hundred into two hundred K G, तो जीरो से जीरो टू जीरो कट गया, फाइव टू ज़ा टेन और वन जीरो यानी वन हंड्रेड के जी, वन हंड्रेड के जी हो जाएगा फिफ्टी परसेंट। इसी तरीके से बाकी करिए। क्वेश्चन नंबर जी देखिए, eighty percent of six hundred, तो आपको पता है एट्टी परसेंट का मतलब eighty upon hundred into six, six hundred, two zero से टू जीरो कैंसिल हो गया, फोर हंड्रेड एट्टी आ गया किलोमीटर। इसी तरीके से बाकी क्वेश्चंस करिए। क्वेश्चन नंबर सेवन में देखिए, find the number if twenty five percent of number is eight, यानी देखिए ट्वेंटी फाइव परसेंट कह रहा है उस नंबर का, तो ट्वेंटी फाइव अपान हंड्रेड, मान लीजिए वो नंबर x है तो इसको एट कर दिया, तो x की वैल्यू हमें निकालना है, तो eight into hundred upon twenty five. तो या देखिए ये एक तरीका ये है, नहीं तो आप देखिए जो नंबर दिया है एट दिया है एट, और इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करिए अपान ट्वेंटी फाइव कर दीजिए, तो ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा यानी थर्टी टू नंबर आ जाएगा। इससे भी आ जाएगा, ये आ जाएगा थर्टी टू। चाहे आप इस तरीके से निकाल लीजिए चाहे इस तरीके से, दोनों भी सही है। अगर आपको ये देखिए फोर्टी फाइव परसेंट निकालना है तो फोर्टी, देखिए आपको नंबर नाइन हंड्रेड दिया है, Forty five percent of a number is nine hundred. तो नाइन हंड्रेड दिया है तो नंबर को हमने ऊपर लिखा, हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया और फोर्टी फाइव इसको कर दिया। फाइव नाइन ज़ा और फाइव ट्वेंटी टाइम्स नाइन वन ज़ा नाइन, यानी यहाँ बचा हंड्रेड और यहाँ बचा ट्वेंटी, टू हंड्रेड यानी टू थाउजेंड आ जाएगा। इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, in an examination one twenty number का एग्जामिनेशन था, क्वेश्चन नंबर टेन है, वन ट्वेंटी नंबर का एग्जामिनेशन था, उसमें प्रशांत ने कितना स्कोर किया, स्कोर कितना किया सेवेंटी फाइव परसेंट। तो वन ट्वेंटी का सेवेंटी फाइव परसेंट निकाल दीजिए, seventy five upon hundred, one zero से वन जीरो, और ये हो गया फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव टू ज़ा यहाँ नीचे टू आ गया, और फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फाइव ज़ा फिफ्टीन, फाइव ज़ा सेवेंटी फाइव, सिक्स नाइन्टी आ जाएगा। नाइन्टी नंबर्स उसने गेट किए, स्कोर किए। इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, नेहा ने वन सिक्सटी प्लांट टोमेटो के प्लांट किए, यानी उसने पौधे रोपे और फाइव परसेंट उसमें डाइड हो गए, तो कितने गुड कंडीशन में है। तो देखिए आसानी से आप इसको सॉल्व कर लेंगे। टोटल उसने कितने प्लांट प्लांट किए वन सिक्सटी। अब उसमें वन सिक्सटी का फाइव परसेंट निकाल दीजिए जो डाइड हो गए, वन जीरो से वन जीरो, फाइव टू ज़ा टेन, टू एट ज़ा, यानी एट प्लांट्स जो हो गए, एट प्लांट्स वो हो गए डाइड। बाकी वन सिक्सटी में से एट माइनस कर दीजिए, यानी one fifty two are still safe, ये सेफ है, गुड कंडीशन में है। इसी के साथ ही एक्सरसाइज कंप्लीट होता है। Thank you so much.